Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. RailTel Corporation of India Limited की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स एलिजिबल है, ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियर्स एंड डिप्लोमा दोनों के लिए वैकेंसी निकली है। इन टोटल 103 वैकेंसी है। कोई एग्जाम नहीं, कोई फीस नहीं, सीधा डायरेक्ट इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होने वाला है। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले ही बता देता हूं ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। ये एक साल का अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम है, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुंच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। देखो यार, अप्रेंटिसशिप क्यों करना चाहिए, ताकि आपके रेज्यूमे में फिर आपका फ्रेशर का टैग हट जाता है और एक्सपीरियंस का टैग जुड़ जाता है, इसलिए आपको अप्रेंटिसशिप करना चाहिए। ठीक है, अब चलो यहाँ पर डिटेल में बात करते हैं। ये RailTel Corporation of India Limited, sir ये कौन सी कंपनी है? ये मिनी रत्न पीएसयू कंपनी है, सबसे पहले ये आपको पता होना चाहिए। सेकंड पॉइंट, किसके लिए वैकेंसी निकली है? यहाँ पर graduate engineers and diploma engineers के लिए वैकेंसी है। कौन कौन से ब्रांचेस एलिजिबल है? Electronics communication, computer science, civil, electrical and electronics engineering, और भी इसके अंदर कॉम्बिनेशन है जो आगे पीडीएफ में दिया है, तो आप वरी मत करना अगर आपका कुछ ऐसे कॉम्बिनेशन वाला कोर्स है। ठीक है, अब यहाँ पर लोकेशन वाइज बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन है, तो पैन इंडिया है, बहुत सारे लोकेशंस में यहाँ पर जॉब निकली है। इन टोटल 103 वैकेंसी है, आप देख सकते हो। एक साल का ट्रेनिंग प्रोग्राम होगा। इंजीनियर्स वालों की स्टाइपेंड पर मंथ 14,000 की होने वाली है, जो अपने आप में काफी बढ़िया है। बाकी जगह अगर आप चेक करो तो काफी कम मिलती है, जैसे वाइजैग में तो 5,000 के आसपास है और बाकी जगह 8,000 से 9,000 होती है। तो यहाँ पर 14,000 is very very good और आप कह सकते हो अपने आप में हाईएस्ट भी है। डिप्लोमा में यहाँ पर आप देख सकते हो 12,000 आपको स्टाइपेंड मिलता है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में तो फुल टाइम रेगुलर 4 इयर्स की आपके पास डिग्री होनी चाहिए, इंजीनियर्स या बी बी टेक कह लो वैसी डिग्री होनी चाहिए, या फिर आपके पास फुल टाइम डिप्लोमा की डिग्री होनी चाहिए, तब आप अप्लाई कर सकते हो विद एग्रीगेट 60% मार्क्स, जो काफी इंपॉर्टेंट है। उससे कम हो गया तो फिर अप्लाई नहीं कर सकते। अच्छा, यहाँ पर कौन कौन से ब्रांचेस है? इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, या फिर सिर्फ कम्युनिकेशन, या टेलीकम्युनिकेशन, या फिर कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग, या सिविल इंजीनियरिंग, या IT, या इलेक्ट्रिकल, या इलेक्ट्रॉनिक्स, ऐसे आप देख सकते हो। और any other combination of the engineering branches where electronics is one of the main branch, वो कीवर्ड होना चाहिए, लाइक इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन या ऐसे बाकी सारी चीज, electronics and may be electrical, ऐसा अगर हो गया तो भी चल जाएगा। तो मुझे लगता है ये सारी चीज क्लियर है। और इसके आगे जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कहीं पहले अप्रेंटिसशिप किया है या कर रहे हो या जॉब कर रहे हो या एक्सपीरियंस है आपको, तो उस केस में आप एलिजिबल नहीं हो। तो लिखा गया है no engineers who are having this kind of experience are eligible, which means अगर आपने ये सब किया है तो आप एलिजिबल नहीं हो, सीधा सीधा अर्थ यही है। अच्छा, आगे बात करते हैं candidates who have completed 3 years, तो उनके लिए हाँ ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये एक छुपा रुस्तम पॉइंट है, यानी अगर आपकी डिग्री को 3 साल से ज्यादा हो गया है उस केस में आप एलिजिबल नहीं हो।
तीन साल से ज़्यादा हो गया है तो आप एलिजिबल नहीं हो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और फिर मुझे लगता है बाकी तो कुछ ऐसे कुछ पॉइंट नहीं है, मतलब कहीं कर रहे हो अभी अप्रेंटिसशिप या कर चुके हो कहीं, तो उस केस में आप एलिजिबल नहीं हो। और अगर आपने डिग्री ली है फ्रॉम डिस्टेंस लर्निंग या पार्ट टाइम मोड से, तब भी आप एलिजिबल नहीं हो। ओके, तो मुझे लगता है सारी चीज़ क्लियर। अब कर, कब तक ये एप्लीकेशन तक भर सकते हैं सर जी? फोर्थ अप्रैल तक आप भर सकते हो। तो आज तो यार ट्वेंटी मार्च है, तो आप आराम से भर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और कैसे भरना है सर जी? ये M H R D NATS portal, national apprenticeship training जो पोर्टल है, उसमें जा करके आपको रजिस्टर करना और वहाँ से भरना है। बट सर स्टेप्स बताना, तो स्टेप्स इस पीडीएफ में ही दिया है और पीडीएफ की लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मुझे लगता है सारी चीज़ें क्लियर होती जा रही है, कोई डाउट नहीं, कोई समस्या नहीं। बाकी तो यार यहाँ पर बताया गया है कि पहले आपके मेरिट के बेसिस पर शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। ये देखो कैंडिडेट्स के जो मार्क्स आएंगे मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, उसके बाद इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो मुझे लगता है सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर फिर भी आपको कोई क्वेरी है तो इन सब southern, western, eastern, northern region में आप जहाँ पर भी रिसाइड करते हो वहाँ पर आप कॉल करके क्वेरीज पूछ सकते हो। बाकी तो मुझे लगता है ये सारी चीज़ इंपॉर्टेंट है। अब इसके आगे कैसे step by step form fill करना है, M H R D portal में जा करके सारा कुछ दिया है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है, तो आप इसको फॉलो कर सकते हो। And that's it for today. अगर वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे ही ऑथेंटिक Job Updates के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Up till then take care, bye bye for now, see ya.